आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। सरकार ने मोबाइल सिम कार्ड डीलरों के लिए बायोमेट्रिक सत्यापन को अनिवार्य और बड़े पैमाने पर नए सिम दिए जाने को बंद करने का निर्णय लिया है। नईदिल्ली में संचार मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि सभी सिम कार्ड डीलरों का पंजीकरण भी अनिवार्य होगा। साथ ही आधार के दुरुपयोग को रोकने के लिए आधार के क्यूआर कोड को स्कैन करना भी अनिवार्य कर दिया गया है। संचार साथी पोर्टल के बारे में उन्होंने बताया कि बावन लाख फर्जी कनेक्शनों का पता लगाया गया है और उन्हें निष्क्रिय कर दिया गया है। इसी तरह सड़सठ हजार सिम कार्ड डीलरों को भी प्रतिबंधित किया गया है। इस नई पहल के अंतर्गत मोबाइल सिम कार्ड डीलर किसी अवैध गतिविधि में शामिल होता है तो उसे तीन वर्ष के लिए प्रतिबंधित कर दिया जाएगा। राज्य शासन द्वारा 16 सीएम राइज स्कूल भवनों और 19 कन्या शिक्षा परिसर भवनों के निर्माण कार्य के लिए ग्यारह सौ उनतीस करोड़ छियासठ लाख रुपए की प्रशासकीय स्वीकृति जारी की गई है। बैतूल में चार, मंडला और अनूपपुर में तीन, धार में दो और बड़वानी, श्योपुर, सीधी और अलीराजपुर में एक एक सीएम राइज स्कूल भवन निर्माण की स्वीकृति दी गई है। इसी प्रकार सिवनी में तीन, मंडला, छिंदवाड़ा, बैतूल और अनूपपुर में दो और सीधी, इंदौर, जबलपुर, धार, उमरिया, शहडोल, सीहोर और खरगोन में एक एक कन्या शिक्षा परिसर भवन का निर्माण किया जाएगा। केंद्रीय रेलवे संचार सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने आज बेंगलुरु में भारत के पहले थ्री डी प्रिंटेड डाकघर भवन का उद्घाटन किया। बेंगलुरु के इस डाक भवन में आईआईटी मद्रास और लार्सन एंड टूब्रो की तकनीकी जानकारी देने वाली थ्री डी प्रिंटेड तकनीक का प्रयोग किया गया है। थ्री डी प्रिंटेड भवन कम खर्चीला होने के साथ साथ निर्माण सामग्री की बर्बादी को भी कम करता है। ये पर्यावरण अनुकूल है और ये भवन अनूठी डिजाइन की संभावनाओं के साथ साथ निर्माण कार्य में गति को भी बढ़ाता है। संस्कृति, पर्यटन और धार्मिक न्यास एवं धर्मस्व मंत्री उषा ठाकुर ने बताया है कि प्रदेश में सौ वर्ष पुरानी संगीत धरोहर मैहर बैंड को पुनर्जीवित किया जाएगा। गुरु शिष्य परंपरा पर आधारित मैहर बैंड को मैहर बैंड गुरुकुल के रूप में संचालित किया जाएगा। गुरुकुल में उस्ताद अलाउद्दीन खान की 150 दुर्लभ बंदिशों का प्रशिक्षण दिया जाएगा। गुरुकुल में प्रशिक्षण का सत्र अधिकतम दो वर्ष का होगा और प्रशिक्षण अवधि में प्रशिक्षणार्थियों को दस हजार रुपये प्रति माह छात्रवृत्ति भी दी जाएगी। मैहर बैंड के सेवानिवृत्त पांच संगीतकारों को प्रशिक्षण के लिए सैंतीस हजार पांच सौ रुपये की सम्मान निधि भी तय की गई है। प्रदेश में मानसून के सक्रिय होते ही बारिश का दौर फिर शुरू हो गया है। प्रदेश के कई जिलों में कल जमकर बारिश हुई। आज भी भोपाल सहित कई जिलों में बारिश का क्रम जारी है। जबलपुर में भी बारिश का दौर फिर शुरू हो गया है। कल शाम से जिले में शुरू हुई बारिश अभी भी जारी है। इस दौरान दो इंच से अधिक बारिश दर्ज की गई है। यहां लगातार बारिश से निचले इलाकों में पानी भर गया।
मंडला जिले में भी कल रात से बारिश हो रही है। आज भी यहाँ रुक रुक कर बारिश का क्रम जारी है। लंबे समय बाद वर्षा होने से किसानों के चेहरे खिल उठे हैं। जिले में अब तक बारिश नहीं होने से फसल सूखने की कगार पर पहुँच गई थी। और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षिप्त में। कुशल मेंटेनेंस से पिछले साल की तुलना में चार दशमलव पाँच तीन प्रतिशत लाइन लॉस कम करने पर बिजली कंपनी के नर्मदापुरम को प्रदेश में और सोहागपुर को संभाग में प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आगरमालवा में सामाजिक न्याय और दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग द्वारा कृत्रिम अंग एवं सहायक उपकरण प्रदान करने के लिए सत्तर दिव्यांग चिन्हित किए गए हैं। झाबुआ जिले में प्रशासन ने अधिकृत उर्वरक विक्रेताओं को निर्देश दिए हैं कि वे शासन द्वारा निर्धारित दर पर ही उर्वरक विक्रय करें। निर्देशों की अवहेलना करने पर एक विक्रेता के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज की गई है। टीकमगढ़ जिले में समाज के विभिन्न वर्गों में आत्मीयता का भाव बढ़ाने के उद्देश्य से स्नेह यात्रा निकाली जा रही है। और भारतीय पहलवान प्रिया मलिक ने जॉर्डन में आयोजित अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीत लिया है। प्रिया ने छिहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में पूरा टूर्नामेंट के दौरान एक भी अंक नहीं गंवाया। प्रादेशिक समाचारों के इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आज्ञा दीजिए, नमस्कार।